saath nibhana saathiya के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि जो है कोकिला श्रवण कुमार को फ़ोन करती है और कहती है कि जो है इस समय जो मैं कहने जा रही हूँ ये कहना पता नहीं उचित है कि नहीं उचित है। वो कहती है कि मैं जानती हूँ तुम इस समय बहुत ही मुश्किल तौर से गुजर रहे हो। कोकिला कहती है कि जो है कल धर्म और Gopi Bahu की जो है शादी की सालगिरह है और उस सालगिरह में जो है मैं चाहती हूँ कि तुम जो है यहाँ पे आओ और अपने सारे परिवार को जो है निमंत्रण देती हूँ, सपरिवार जो है यहाँ पे आना है आपको। तो फिर जो है श्रवण कहता है कि मैं माँ वहाँ पे कैसे आ पाऊँगी। तो कोकिला कहती है कि मैं जानता हूँ कि तुम्हारी और विद्या के बीच में जो है अनबन चल रही है, लेकिन जो है रिश्ते को ऐसे नहीं ख़राब किया जाता है, तुम यहाँ पे आओगे तो सब कुछ सही हो जाएगा। तो फिर श्रवण कहता है कि ठीक है। उस, उसके बाद गोपी और कोकिला जाती है विद्या के पास और विद्या को समझाती है कि मैंने श्रवण को फ़ोन कर दिया है कल की पार्टी के लिए। तो विद्या कहती है कैसी पार्टी। तो फिर जो है कोकिला कहती है कि मैंने सब कुछ गोपी को बता दिया है। तो फिर जो है वो कहती है कि श्रवण को यहाँ पे क्यों बुलाया है। तो कोकिला कहती है कि यहाँ पे बुलाया है, श्रवण की कोई गलती नहीं थी इस सबने, यानी कि जिस तरह से Gaura ने हम सभी को गुमराह किया था उसी तरीके से श्रवण को भी गुमराह किया गया था। वो यहाँ पे आएगा तो सब कुछ सही हो जाएगा। उसके बाद कोकिला कहती है कि तुम जाकर के जो है अपने पति को मनाओ क्योंकि वो सुबह से रूठे हुए हैं। फिर जो है दूसरी तरफ जो है जिगर अहम से बात कर रहा होता है और कहता है कि दूसरी तरफ जिगर जो है अहम से कहता है कि भाई अगर आज राशि होती तो हम चारों मिलकर जो है तुम्हारी मैरिज एनिवर्सरी बहुत ही अच्छे से मनाते। तो धर्म कहता है कि सही बात है यार भाई। उसके बाद में जो है वो कहता है कि मैं भी अगर मेरा भी सत्ताईसवां सालगिरह होगा तो मैं, मैं भी पर्दी को लेकर जो है मूवी दिखाने ले जाऊंगा। तो फिर धर्म कहता है कि तू मूवी लिखा दिखाने ले जाएगा और मैं यहाँ बगल में आइसक्रीम खिलाने भी नहीं ले जा पा रहा हूँ। इतने में जो है गोपी आ जाती है तो धर्म कहता है कि तू जाओ जिगर, तुम बाहर जाओ। तो फिर गोपी काफ़ी ज़्यादा सज के आती है और फिर वहाँ पे जो है रो बहुत ही गोपी और अहम रोमांटिक मूड में हो जाते हैं। गोपी अहम को किस करती है और दोनों रोमांस करने लगते हैं। उसके बाद में जो है वो वहाँ से लाती है गोपी, फिर वहाँ से अहम जो है गोपी को गोद में उठा लेता है और यहाँ पे आता है तो गोपी कहती हुई कि ये सब देखो तुम्हारे लिए जो है सारा व्यवस्था किया गया है। सभी लोग उनको जो है फूल लेकर खड़े होते हैं और फिर उनको शादी की सालगिरह की बधाई देते हैं। उसके बाद में जो है तोलो मोलो उधर जो है इमेज का इंतजाम करते हैं, यानी कि शादी की पुरानी फुटेज जो है टीवी पे दिखाते हैं। तो आने वाले एपिसोड में आपको यही सब देखने को मिलेगा। Thank you.